सोयाबीन का घटा उत्पादन। दरअसल चालू सीजन में फरवरी के अंत तक इकतालीस लाख तिरतालीस हजार टन सोयाबीन खली का उत्पादन हुआ है। पिछले साल की तुलना में सोयाबीन का उत्पादन करीब तीन लाख टन कम हुआ है। घरेलू खपत पाँच लाख टन घटकर उनतीस लाख टन पर आ गई है, जबकि मानव उपभोग भी एक लाख टन घटकर चौवन लाख टन रह गया है। सोपा से मिली जानकारी के मुताबिक निर्यात बयालीस हजार टन से बढ़कर नौ लाख टन हो चुका है। वहीं आपको बता दें कि देश का सोयाबीन बाजार चालू सीजन की शुरुआत से ही किसानों की परीक्षा ले रहा है। Soybean processors association of India यानी सोपा का अनुमान है कि अक्टूबर 2023 से फरवरी 2024 तक घरेलू बाजार में सोयाबीन की आमद कम है, स्क्रीनिंग भी कम है और सोयाबीन खली का उत्पादन भी कम है और देश में सोयाबीन खली की खपत कम हुई है। लेकिन सोयाबीन खली का निर्यात पिछले साल की समान अवधि के निर्यात से ज्यादा हुआ है। सोपा ने मार्च महीने के लिए अपनी सोयाबीन रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में सोपा ने फरवरी के अंत तक सोयाबीन उत्पादन, सोयाबीन निर्यात और घरेलू सोयाबीन खपत का पूर्वानुमान प्रदान किया है। सोपा ने चालू सीजन के लिए देश में सोयाबीन उत्पादन का अनुमान ग्यारह लाख आठ हजार टन बरकरार रखा है। पिछले सीजन का बकाया दो लाख चालीस हजार टन बताया जा रहा है। एसओपीए ने अपनी रिपोर्ट मार्च में कहा है कि बुआई के लिए बीज, प्रत्यक्ष खपत और साढ़े ग्यारह लाख टन साइलेज को मानते हुए अगले सीजन के लिए डेढ़ लाख टन का शेष स्टॉक होगा। साथ ही सोया खली को ध्यान में रखते हुए इस साल उत्पादन करीब इक्यानवे लाख टन होने का अनुमान है और इस साल घरेलू खपत अड़सठ लाख टन पहुंचने का अनुमान लगाया गया है। इस साल घरेलू खपत पिछले साल के मुकाबले एक लाख टन बढ़ने का अनुमान है, जबकि सोपा ने यह भी अनुमान लगाया है कि इस साल देश में 14 लाख टन सोया खली का निर्यात हो सकता है और खपत 8 लाख टन तक पहुंच सकती है। दरअसल अक्टूबर से फरवरी के अंत तक देश में 70 लाख टन सोयाबीन का आयात किया गया है और इस साल अक्टूबर को छोड़कर बाकी चार महीनों में मासिक आय पिछले साल से कम रही है। फरवरी तक 8 लाख टन की आमद हुई थी। पिछले साल फरवरी में 10 लाख टन की आवक देखने को मिली थी, जबकि आयात एक लाख टन था। Bureau report, market times TV.